Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी और मैं लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और skin care का वीडियो जो कि बहुत टाइम बाद आया है मेरे चैनल पे। काफ़ी लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं बताऊं Blackheads के ऊपर कैसे काम करना है, कैसे उसे ठीक करना है। और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आप Blackheads अपने ठीक कर लो, उन्हें निकाल लो, अपनी स्किन को ठीक कर लो, उसके बाद भी आप ऐसी क्या चीज़ें कर सकते हो जिससे कि वो Blackheads आपकी स्किन में दोबारा ना आए। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, कॉमेंट सेक्शन में मुझे अपने फीडबैक ज़रूर देना और साथ ही साथ कोई और आपकी रिक्वेस्ट हो वीडियो की वो भी मुझे ज़रूर बताना, शेयर ज़रूर करना इसे अपने फ्रेंड्स के साथ में। और पहली बार मेरे चैनल पे हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है मेरे चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना विद ऑल नोटिफिकेशन, ताकि मेरी सारी वीडियोज़ के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहली जो टिप मेरी आप लोगों के लिए है वो है क्लीनिंग। क्लीनिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए अपने फेस का, बिकॉज हमारा जो फेस है ना वो अट्रैक्ट कर लेता है धूल मिट्टी जर्म्स को, और जिन लोगों की ऑयली स्किन है तो वैसे ही ऑयल जनरेट होता है तो उस पर तो और ज़्यादा धूल मिट्टी अट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसे में हमें अपनी स्किन की क्लीनिंग का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो स्किन की क्लीनिंग करने के लिए आप मेरी skin care टिप वाली जो वीडियो है वो ज़रूर देखना, उसमें मैंने डीपली आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी हैं। यहाँ कहीं आई बटन पर मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप मेरी skin care वाली जो पूरी प्लेलिस्ट है ना वो ज़रूर पूरी चेक कर लो। काफ़ी सारी आपको वीडियोस ऐसी मिल जाएंगी जो कि आपके काम वाली होंगी, तो एक बार चेक कर लेना। बाकी यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब भी आप बाहर से आओ अपना फेस ज़रूर वॉश करो, सोने जाने से पहले एक बार अपना फेस ज़रूर वॉश करो। और आपके फेस पे ना वॉश करने के बाद अगर थोड़ी सी ड्राइनेस ही आपको लग रही है तो मॉइस्चराइजेशन ज़रूर करो। अगर जिन लोगों की ऑयली स्किन है वो लोगों को मैं रिकमेंड करूँगी कि आप एलोवेरा जेल लगा सकते हो। तो क्लीनिंग और साफ़ सफाई का आप ध्यान रखो जिससे कि जो डर्ट है वो आपकी स्किन में बैठे ना, और ये जो डर्ट, धूल मिट्टी और ये जो हमारे फेस का ऑयल मिलके जो हमारे Blackheads बना देते हैं ना, ये फिर ना बन पाएँ। और साथ ही साथ Blackheads दिखने में तो गंदे लगते ही हैं, आगे चल के ये पिंपल का भी काम करते हैं, पिंपल बन जाते हैं। तो प्लीज़ थोड़ा सा अपनी क्लीनिंग का ध्यान रखिए, थोड़ा हाइजीन मेंटेन करिए आप अपनी स्किन का। हाइजीन कैसे मेंटेन करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। हर वो चीज़ जो कि आपके फेस से टच करती हो वो क्लीन होनी चाहिए। जब अपने हाथों से अपने फेस को छूते हैं तो अपने हाथों को ज़रूर आप वॉश कीजिए या सैनिटाइज़ कीजिए। इसके अलावा हमारे जो फ़ोन होते हैं, फ़ोन को हम इस तरह से लेके बात करते हैं और ये चीज़ जो है इसकी स्क्रीन जो है वो हमारे फेस को टच करती है। अब सोचिए कि अगर इस पर बहुत सारे आपके जर्म्स इकट्ठे होंगे और वो आपके इस तरह से फेस पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे तो फिर वो भी आपके फेस पे बैक्टीरिया, जर्म्स और गंदगी जमा करेंगे।
तो अपने फ़ोन को भी आप रेगुलरली कोशिश कीजिए कि रोज़ दिन में कम से कम एक बार तो सैनिटाइज़ ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आपके अपने जो भी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि मेकअप का सामान है, या फिर आप जब बेड पे सोते हो तो जो पिलो कवर पे आप सोते हो ना, वो पिलो कवर भी आपको रेगुलरली चेंज ज़रूर करने चाहिए। मेकअप वाले जो प्रोडक्ट हैं आपके, वो आप कोशिश करो कि आप अच्छे ब्रांड्स के ही लो और जो आपकी स्किन को सूट करते हो ना वही प्रोडक्ट्स लो, बिकॉज़ आप लोकल प्रोडक्ट अगर लोगे ना तो वो भी आपकी स्किन में काफ़ी डैमेज करते हैं। और सबसे एक और ज़रूरी बात कि जब आप सोने जाते हो तो कोशिश कीजिए कि आपके फेस पे मेकअप उस समय ना हो। अगर आपने दिन में मेकअप किया हुआ है तो सोने जाने से पहले अच्छी तरह से अपने फेस की क्लीनिंग कीजिए, मेकअप को ज़रूर रिमूव कीजिए। किसी अच्छे मेकअप रिमूवर का आप यूज़ कर सकते हो या फिर आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकते हो। कोकोनट ऑयल अपने हैंड पे लो, उसे अच्छे तरीके से मसाज करो, सारा जो मेकअप आपने किया होगा ना वो निकल के आ जाएगा बाहर, उसे वाइप कर लो और अच्छे से फेस वॉश कोई भी यूज़ करके आप अपना फेस को वॉश कर लो। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, अगर आपके पास मेकअप रिमूवर नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इन्वेस्ट कर सकते हो किसी अच्छे मेकअप रिमूवर में जो कि अच्छी तरीके से आपका जो मेकअप है उसे रिमूव कर पाए। नेक्स्ट बात करते हैं कि अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा Blackheads ऑलरेडी हो गए हैं तो उनका क्या करना है। देखो, सबसे पहली जो ट्रिक है जो Blackheads को रिमूव करने के काम आती है वो है स्क्रब करना। स्क्रब आप कोई भी मार्केट से ले सकते हो जो भी आपकी स्किन के अकॉर्डिंग हो, और उससे आप हफ्ते में कम से कम एक बार तो करो ही करो अपना स्क्रब। हफ्ते में दो बार भी कर सकते हो, पर एक बार वो जो छुट्टी वाला दिन होता है ना उसमें आप एक बार ज़रूर अपना skin care किया करिए। कोई भी अच्छा स्क्रब आप ले लीजिए। स्क्रब और फेस पैक कैसे घर पे बनाना है उसकी वीडियोस भी आपको मेरी skin care playlist में मिल जाएंगी। तो अगर आप बाहर से नहीं खरीदना चाहते तो आप घर में भी बना सकते हो। इसके अलावा जब भी आप स्क्रब करो तो उससे पहले आप एक बार स्टीम ले लो अपने फेस पे। स्टीम आपको कैसे लेनी है, कोई स्टीमर आप मार्केट से ले सकते हो वो भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप सिंपल एक पतीले में पानी गर्म करो और उसके ऊपर अपने फेस को ऐसे रख लो, उसमें से जो स्टीम निकल रही होगी, जो भाप निकल रही होगी वो आपके फेस पे जाएगी। और स्पेशली जहाँ जहाँ पे आपके Blackheads, जैसे कि नोज़ एरिया पे बहुत ज़्यादा होते हैं, चिन पे होते हैं, यहाँ इस साइड्स होते हैं, तो उन पर अच्छे से आप स्टीम लो। स्टीम से क्या होगा ना कि जो अंदर तक जो फंस गए हैं आपके Blackheads वो थोड़े से ओपन होने शुरू हो जाएंगे, आपकी स्किन थोड़ी खुलेगी और उसके बाद फिर आप जब स्क्रब करोगे ना तो वो अच्छे से सारा आपका जो Blackheads जमा हो गए हैं, जो Whiteheads जमा हो गए हैं, वो सारे निकल जाएंगे स्क्रब की हेल्प से। अब बहुत सारे लोगों के स्क्रब के बाद भी ये Blackheads नहीं निकल पाते, जो कि बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं, बहुत बड़े हो जाते हैं और अंदर तक स्किन में फंस जाते हैं। तो उन लोगों को मैं बोलूँगी कि आप प्रोफेशनल हेल्प लीजिए, या तो आप किसी अच्छे सैलून में जाके वहाँ पे अपना ट्रीटमेंट कराइए Blackheads के लिए। वो आपको स्क्रब तो करेंगे ही अच्छा, उसके साथ साथ आपको एक पिन आती है Blackheads वाली, उससे भी निकालेंगे। बहुत सारे लोग ये पिन खुद खरीद के निकालने की कोशिश करते हैं Blackheads घर पे, वो आप बिल्कुल भी मत करो बिकॉज़ ये प्रोफेशनल लोगों का ही काम है। अगर आप खुद से घर पे ट्राई करोगे हो सकता है आपकी स्किन डैमेज हो जाए, आपको चोट लगने के चांसेस हों, कोई ऐसा मार्क वो छोड़ जाए जो कि फिर अलग से ही अलग गंदा निशान बन जाएगा। तो कभी भी खुद से Blackheads ना निकालें, प्रोफेशनल के पास ही जाइए और उनसे ही निकलवाइए। इसके अलावा डरमेट के पास भी आप जा सकते हैं, वो भी आपकी हेल्प कर देंगे। तो आप प्रोफेशनल हेल्प भी ले लीजिए अगर घर में आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। इसके अलावा जिन लोगों की ऑयली स्किन है वो कोशिश कीजिए कि आपका जो ऑयल बहुत ज़्यादा आपकी फेस से जनरेट हो रहा है वो थोड़ा सा कम हो जाए। और स्पेशली गर्मियों में तो बहुत ज़्यादा हाल ख़राब हो जाता है हम ऑयली स्किन वालों का। मेरी भी ऑयली स्किन है, अगर आपको उस पर भी वीडियो चाहिए ना कि गर्मियों में ऑयली स्किन का कैसे ध्यान रखें, मुझे ज़रूर बताना कॉमेंट सेक्शन में, मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगी। तो थोड़ा सा अपनी स्किन का ध्यान रखो और कोशिश करो कि ऑयल थोड़ा सा कम जनरेट हो। आप अपना फेस को बार बार वॉश कर सकते हो या फिर जब भी आप देखो कि बहुत ऑयल आ गया है तो आप उसे पैट करके हटा भी सकते हो। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप नेचुरली ट्राई करो कि ऑयल कम जनरेट हो, जिसके लिए आपकी हेल्प करेगा क्ले मास्क जो आते हैं वो आप लगाओ, वो ऑयली स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। पिंपल में भी आपको हेल्प करेगा, Blackheads में भी आपको हेल्प करेगा, ऑयल आपको नेचुरली जो है वो जनरेट करना कम करेगा। क्ले मास्क आपको लेना है और जिसको हिंदी में बता दूं मुल्तानी मिट्टी, वो ले लीजिए आप, उसका मास्क बनाइए और वो लगा सकते हैं। इसके ऊपर भी वीडियो आपको मेरी skin care playlist में मिल जाएगी, तो वो आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा जिन लोगों की ऑयली स्किन नहीं है लेकिन फिर भी skin care प्रॉब्लम है, Blackheads की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को मैं रिकमेंड करूँगी आप चारकोल वाला मास्क यूज़ करिए। चारकोल जो है वो हमारी स्किन से गंदगी निकालने का काम करता है, तो चारकोल वाला आप मास्क लगा के वो ट्राई कर सकते हो। चारकोल का पील ऑफ मास्क आता है कि जिसे आप लगा लो और एकदम से आप खींच के निकालोगे तो उसमें आपके जो Blackheads Whiteheads हैं वो उसमें निकल जाते हैं, तो वो भी काफ़ी अच्छे होते हैं। आप वाव का ट्राई कर सकते हो, मैंने ट्राई किया है वाव का चारकोल पील ऑफ मास्क, वो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और इसके अलावा आप स्ट्रिप भी आती हैं, नोज़ स्ट्रिप्स आती हैं जो कि काम करती हैं कि आपके Blackheads निकालने का, तो चारकोल वाली वो नोज़ स्ट्रिप भी आप ट्राई कर सकते हो, वो भी आपको इजीली मार्केट में मिल जाएंगी या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी। तो ये थे मेरे कुछ बेसिक से टिप जिन्हें आपको फॉलो करना है, जिनसे आपकी Blackheads की प्रॉब्लम ऑलमोस्ट ख़त्म हो ही जाएगी। और कोई रिक्वेस्ट हो आप लोगों की skin care से रिगार्डिंग तो वो मुझे ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और साथ ही साथ शेयर ज़रूर करना दूसरे लोगों के साथ में भी। पहली बार मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। मैं चलती मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।